ये वीडियो देखा आपने, ये दिल्ली में एमसीडी में मेयर के चुनाव का वीडियो है। आज मेयर के चुनाव के लिए वोट डलना था। आम आदमी पार्टी सत्ता पक्ष में है, ज़्यादा उसके पार्षद जीत के आए हैं, बहुमत में है, विपक्ष में BJP है, लेकिन वो कह रही कि मेयर तो मेरा होगा। इसके कई मायने हैं। इस देश में आज़ादी के 75 साल बाद चुनाव के बाद आराम से जो पार्टी हार जाती है वो दूसरी पार्टी को सत्ता सौंप देती है, चाहे वो लालू यादव रहे हों, MAYAWATI जी रही हों, अखिलेश यादव रहे हों, कर्पूरी ठाकुर रहे हों, चौधरी चरण सिंह रहे हों, जो संसद भी नहीं गए थे। लेकिन क्या अब यह संभव नहीं है? आज जिस तरह से BJP के लोगों ने हंगामा किया, मारपीट की, या आम आदमी पार्टी, पार्टी वालों ने भी मारपीट की, दोनों का आरोप एक दूसरे पर, आपको क्या लगता है कि जो लोग चुनाव जीतने में के बाद सब जानते हैं दिल्ली में भी मेयर आम आदमी पार्टी का होना चाहिए, उसके बाद भी BJP दावा कर रही है, लगातार BJP जीते हुए विधायकों को खरीद लेती है, CONGRESS वाले को, उनकी भी गलती है जो बिकते हैं, लेकिन यहां तो बिकने खरीदने का भी मामला नहीं था जिस तरह से मारपीट हुआ। क्या लगता है कि क्या BJP के डीएनए में डे-, डेमोक्रेसी है? क्या इस देश में अब डेमोक्रेसी का कोई मायने नहीं रह गया है? और क्या अब BJP चुनाव हार भी जाएगी तो सत्ता नहीं सौंपेगी? और जो पार्टी चुनाव हारने के बाद भी इस तरह का जोल जुल्म करे, क्या वो पार्टी चुनाव जीतने के लिए क्या-क्या करती होगी? नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMar SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. मेरा सवाल वही है कि जो BJP दिल्ली में मेयर का चुनाव हार गई, काउंसलर के चुनाव में बहुमत नहीं आया, बहुमत आम आदमी पार्टी को आया, वो जब किसी कीमत पर मेयर बने रहना चाहता है, वो चाहती है कि उसका मेयर बना रहे जो पार्टी, वो चुनाव जीतने के लिए क्या-क्या करता होगा? क्या ये सुप्रीम कोर्ट को नहीं खरीदते होंगे? क्या ये चुनाव आयोग को नहीं खरीदते होंगे? क्या ये इनकम टैक्स ईडी का दुरुपयोग नहीं करते होंगे? होता तो ये सब पहले भी था, CONGRESS के दौर में भी, लेकिन वो सब कुछ बंद दरवाजे में होता था और BJP ने सब कुछ खुलेआम कर दिया। लेकिन सोचिए, इस देश में MAYAWAti जी जब मुख्यमंत्री थी तो किस तरह से चुनाव आयोग ने उनके हाथी तक को ढकवा दिया था। इस देश की मीडिया ने कैसे उनके पार्कों का मजाक उड़ाया, इस देश में कैसे टी एन शेषन नाम का एक सवर्ण चुनाव आयोग ने लालू यादव को हराने के लिए तमाम तिकड़में की। और इस देश में आज भी S C, S T, OBC, minority और किसान जातियों के लोग, चाहे चौधरी चरण सिंह हो, चाहे जाट हो, गुर्जर हो, पराठा हो, पटेल हो, वो सब डेमोक्रेसी को मानते हैं, संविधान को मानते हैं, लेकिन आरएसएस की पार्टी BJP इन सब चीज़ों को नहीं मानती है और वो हारने के बाद भी सत्ता पर कब्जा करना चाहती है। तो क्या इससे ये अंदाजा न लगाया जाए कि चुनाव जीतने के लिए ईवीएम से लेकर चुनाव आयोग तक, इनकम टैक्स से लेकर ईडी तक और चपरासी से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक मैनेज करते होंगे? इनका चरित्र तो यही दिखाता है, आप लोग बताइएगा जरूर। तो आज की सबसे बड़ी खबर है, दिल्ली में एमसीडी के मेयर के चुनाव में मारपीट हुई, चुनाव को रद्द कर दिया गया। सोचिए, क्या BJP नरेंद्र modi या BJP हार भी जाएगी तो वो सत्ता किसी दूसरे को सौंपेंगे? ये सबसे बड़ा डर और सवाल खड़ा हो रहा है। खैर, इस शख्स को देखिए, इसका नाम है शंकर मिश्रा। एक बड़ी कंपनी में नौकरी करता था विदेश में। इसने एक महिला पर पेशाब कर दिया फ्लाइट में। अब जाकर इसका नाम जाहिर हुआ है, नाम है शंकर मिश्रा। तो क्या जिस तरह से पूरे मुसलमानों को, दलितों को, पिछड़ों को, किसानों को एक आरोपी की वजह से बदनाम कर दिया जाता है पूरी कम्युनिटी को, क्या इसकी पूरी कम्युनिटी को इसी तरह से बदनाम किया जा सकता है? क्या इसकी पूरी कम्युनिटी को जहाज पर चढ़ने से रोका जा सकता है? मैं उसके खिलाफ हूं। लेकिन वो कौन लोग हैं टीवी में बैठे हुए, मैं नाम गिना दे रहा हूं। अंजना ओम कश्यप की जाति क्या है, अमन चोपड़ा की जाति क्या है, चित्रा त्रिपाठी की जाति क्या है, अर्नब गोस्वामी की जाति क्या है, अमीश देवगन की जाति क्या है। ये सब लोग किसी एक कारण से पूरे कम्युनिटी को बदनाम करते हैं टीवी अखबार में। मैं अभी भी कह रहा हूं, शंकर मिश्रा की गलती की सजा पूरे ब्राह्मण समाज को नहीं दी जा सकती है। ठीक उसी तरह से किसी भी कम्युनिटी के किसी इंडिविजुअल की गलती को सबकी गलती नहीं बताया जा सकता। लेकिन इस देश में किसी एक आरोपी की वजह से उसके घर पर बुलडोजर चलता है, उसके घर वालों को तबाह किया जाता है और तब यही लोग ताली बजाते हैं। खैर, मैं तो बोलूंगा। और आज जय भीम, आज ही के दिन जय भीम 1935 में बाबू हरदास ने किया था जय भीम का। आज दुनिया का सबसे शक्तिशाली शब्द जय भीम, और इस जय भीम शब्द का सबसे पहला उल्लेख आज ही के दिन 6 जनवरी 1935 को बाबू हरदास ने किया था जय भीम। यूनाइटेड नेशंस में भी जय भीम गुंजा है, वो भी स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा। तो ये देखिए किस तरह से लोगों ने लड़ाई की। और जंगल राज में सामंतवाद चरम पर है, BJP हटाओ बसपा लाओ। सोचिए, कानपुर की ये वीडियो है, शेड्यूल कास्ट के लोगों का संतोष राजपूत के साथियों ने मिलकर मकानों पर बुलडोजर चला दिया। तो ये अत्याचार अन्याय लगातार हो रहा है। और वहीं देसी वाली एयरलाइंस उड़ते विमान में महिला पर पेशाब करने वाले शंकर मिश्रा के खिलाफ महीने भर खामोश रही, लेकिन मालिक के पब्लिक होने पर लेकिन मामले को पब्लिक होने पर वेल्स फार्गो जैसी विदेशी कंपनी ने मिश्रा को बाहर निकाल दिया। ये भी खबर है। और अब साफ हो गया है कि राज्य सरकार ने आरक्षण का ध्यान नहीं दिया सुप्रीम कोर्ट। जिस तरह से ओबीसी रिजर्वेशन नगर निकाय चुनाव में खत्म हुआ, उस पर सुप्रीम कोर्ट का ऑब्जर्वेशन है कि राज्य सरकार ने ध्यान नहीं दिया और वो चाहती थी कि आरक्षण खत्म हो जाए। और डेंटल कॉलेज में दलित छात्रा से जाति को लेकर दुर्व्यवहार, छह महीने तक छात्रों ने किया प्रताड़ित। बेंगलुरु की खबर है ये। और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के छात्रों को नो एग्जाम फी और ईबीएस कैंडिडेट को, ये शिवराज सरकार का फैसला है। वहीं ओबीसी का 27% रिजर्वेशन अभी तक नहीं मिल रहा है। ये वीडियो भी बहुत सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें दो टीटी, हम स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं, दो टीटी ने ट्रेन में यात्रियों के साथ मारपीट की है। और Dalit women been assaulted and removed from the temple, ये बेंगलोर की तस्वीरें हैं, हम सिर्फ स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं। बेंगलोर में मैं आज एक कुछ कॉल्स ले रहा था, सारे सवर्ण समाज के लोग मोहित शर्मा को कॉल करके गाली दे रहे थे और कह रहे थे कि तुम हिंदू नहीं हो। जैसी मैं हिंदुओं से सवाल करता हूं कि आपके घर में जाति धर्म देखकर होता है या जाति देखकर, तो जाति देखकर, तो कैसे हिंदुओं को एकजुट करोगे? सोचिए, जो आपको मंदिर में चढ़ावा चढ़ाने नहीं दे रहे हैं वो आपके बच्चों को एसपी डीएम कलेक्टर बनने देते होंगे। इसलिए बाबा साहब ने उन्नीस सौ छप्पन में हमें रास्ता दिखाया, उस पर हमें चलना चाहिए। और दिल्ली पुलिस हाईकोर्ट ने, सोचिए जुबैर को किस तरह से बेवजह गिरफ्तार किया गया था। दिल्ली हाईकोर्ट में दिल्ली पुलिस ने कहा है कि जुबैर पर कोई केस ही नहीं बन रहा है, तो क्या उनको बेवजह गिरफ्तार किया गया? सवाल तो यही है। और महिला पर पेशाब करने वाले का नाम मिश्रा की जगह मिर्जा होता तो एनआईए एक्शन में आ गया होता, राष्ट्रवादी एंकर शोर मचा रहे होते और इसे कोई जिहाद बता रहा होता। और दिल्ली एमसीडी के इतिहास में पहली बार किसी मनोनीत पार्षद को दौड़ते हुए शपथ लेते हुए देखा है। और गाजियाबाद में देखिए, गाजियाबाद में BJP अध्यक्ष को शराब पीकर गाड़ी चलाने और पुलिसकर्मी से बदतमीजी के मामले में नोएडा पुलिस ने गिरफ्तार किया। और मैं बार-बार कह रहा हूं कैसे नाम छुपाया जाता है, सोचिए। इंदौर में एक शख्स है शुभम कैथवास, उसने दो मंदिरों में तोड़फोड़ की क्योंकि उसका कहना था कि मेरी दुआएं कबूल नहीं हुई, मेरी बात नहीं मानी गई। एएनआई ने उसका नाम नहीं दिखाया, लेकिन कोई मुसलमान होता तो नाम दिखा दिया जाता। और उत्तर प्रदेश के कानपुर में पुलिस की खाकी पर एक बार फिर लगे आरोप, सिपाही ने महिला के साथ घर में घुसकर बदसलूकी की कोशिश की है। और ये वीडियो देखिए, जय भीम, यूनाइटेड नेशंस में दो मिनट दो सेकंड का एम्बियंस सुनिए।
Jai Bhim. It's such a pleasure to say Jai Bhim here in.
तो बाबा साहब इक्कीसवीं सदी बहुजनों की होगी, बाबा साहेब की सदी होगी। और दिल्ली एमसीडी मेयर के चुनाव के दौरान हुई मारपीट, एलजी द्वारा परसों चुने गए भाजपा के मनोनीत पार्षदों को पहले वोट दिलवाया जा रहा था। और सोचिए दिलीप मंडल ने क्या लिखा है। यह शंकर मिश्रा, इसने ही एयर इंडिया प्लेन में बूढ़ी लाचार औरत के सामने खड़े होकर उनके शरीर पर पेशाब कर दिया था। एयर इंडिया के स्टाफ ने इसे रोका नहीं, न ही पुलिस के हवाले किया। ये वेल्स फार्गो में नौकरी करता है, पुलिस इसे खोज रही है, नजर आए तो दिल्ली पुलिस को सूचित करें। तो इस तरह के भी लोग हैं और ऐसे लोगों को भी बचाया जा सकता है, लेकिन इसकी वजह से पूरी कम्युनिटी को गाली देंगे कि नहीं वो आप बताइएगा। जैसे मुसलमानों को, दलितों को, पिछड़ों को, किसानों को खालिस्तानी कहा जाता है। भाजपा की फंसी जान, याद आए मुसलमान। अमन चोपड़ा खाएगा लात, राजस्थान पुलिस करेगी मुलाकात। तो अमन चोपड़ा पर फिर से शिकंजा बढ़ रहा है। और सबसे बड़ी खबर एक और है, देखिए बामन मेश्राम जो है ईवीएम यात्रा करने जा रहे हैं। ईवीएम के खिलाफ बड़ा प्रदर्शन होने जा रहा है नौ, छब्बीस जनवरी से। कीजिएगा, नौ जनवरी को बहुजन मुक्ति मोर्चा ओबीसी बामसेफ ने बड़ा ऐलान किया है। वो यूपी में बंद करने जा रहे हैं ओबीसी आरक्षण को लेकर। और खेतों में किस तरह से सांड चल रहा है, ये तस्वीरें देखिए और ये वीडियो सुन लीजिए। अंजलि केस में अब वह लड़का भी सामने आया जिसने हादसे वाली रात को निधि को घर लौटते हुए देखा था। निधि उसको लगातार धमकियां दे रही है। और कांझावाला केस का छठा आरोपी आशुतोष गिरफ्तार, पुलिस जांच में खुलासा, कार नहीं, कार नहीं घर में था ड्राइविंग। तो सोचिए इन लोगों ने जानबूझकर उस बच्ची को मारा है और अब उसको छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। और यह इंदौर का बेरोजगार शुभम कैथवास है, इसने कल सुबह दो मंदिरों में प्रतिमाओं को इसलिए तोड़ दिया क्योंकि उसको नौकरी नहीं मिली थी। और अहमदाबाद में बजरंग दल के गुंडों ने एक मॉल में घुसकर शाहरुख खान के पोस्टर फाड़े। सोचिए इस देश में लगातार जो है वो लोग गुंडे जो हैं वो इस तरह का उपद्रव करते हैं और उस पर कोई गिरफ्तारी नहीं होती है। आज सुनील शेट्टी का एक वीडियो वायरल है जिसमें उसने YOGI के मुंह पर कहा कि ये बाइकॉट गैंग को आप ही रोक सकते हैं या प्रधानमंत्री modi. इसका मतलब तमाम उपद्रवियों को यही लोग संचालित, मैं नहीं कह रहा हूं सुनील शेट्टी। बिजनेस समझिए, जी जी हिंदी जो है, जी न्यूज जो है वो नफरत फैलाता है मुसलमानों के खिलाफ, और जी सलाम जो है वो प्रो मुस्लिम खबरें चलाता है। तो ये भी उनका बिजनेस है, ये समझिए। और ये देखिए, ये BJP की महिला नेता है जो IT cell चलाती हैं और एक गलत ये तस्वीरें जो है जिस तरह से हल्द्वानी में इंक्रोचमेंट की तस्वीरें थी, उसको ये महिला कोलकाता की तस्वीरें जो हैं, ये प्रीति गांधी हैं, BJP की आदमी हैं, ये चला रही हैं। और जाते जाते ये सुरेश शास्त्री, इन्होंने माफ़ी मांग ली है चंद्रशेखर रावण से, जिनके साथ वो गाली गलौज कर रहे थे। और शिवराज की उल्टी गिनती शुरू, मुख्यमंत्री का बड़ा विरोध हुआ है। और जाते जाते जोधपुर के BJP की जन जन आक्रोश यात्रा देख लीजिए, जिसमें लोग काफ़ी नाराज थे। तो ये तमाम बड़ी खबरें थी आज की जो सोशल मीडिया पर वायरल है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।